हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे। आज हम चर्चा करेंगे डेंगू जैसी जानलेवा बीमारी और जल्दी से गिरती हुई प्लेटलेट को तुरंत अप कैसे करें। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आखिर तक देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर लें और बेल आइकॉन ज़रूर दबा लेना ताकि समय समय पे आने वाली किसी भी अच्छी जानकारी को आप मिस ना कर सकें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, डेंगू मच्छर के काटने से होता है। आजकल वो बरसात के मौसम के अलावा दूसरे मौसमों में भी फैल रहा है। अगर इसका समय पे उपचार ना किया जाए तो ये जानलेवा साबित होता है। इसका सीधा असर मरीज की प्लेटलेट पे पड़ता है। प्लेटलेट तेज़ी से गिरनी शुरू हो जाती हैं और जब वो ज़्यादा हद तक नीचे गिर जाएं तो इंसान को रक्त स्राव होने लग जाता है, जिससे इंसान की जान जा सकती है। अगर किसी को बुखार आ रहा है, शरीर में तेज़ी से कमजोरी आ रही है, सिर दर्द है, वोमिटिंग हो रही है, उल्टी हो रही है और कई लक्षण हैं, तो तुरंत आप डेंगू का टेस्ट कराएं। अगर टेस्ट में डेंगू क्लियर हो जाता है तो अब सोचना ये है कि इसके लिए तुरंत क्या करें। सबसे पहले लेना आपको गिलोय का काढ़ा, जो घर पे ही बनाएं। गिलोय की चार पांच टहनी लें, दो दो तीन तीन इंच की, उनको अच्छे से पीट लें ताकि उनका रस निकल जाए और उसको पानी में डालें दो गिलास में। इसके अलावा चार पांच काली मिर्च, चार पांच तुलसा के पत्ते, चार पांच इलायची, चार पांच लौंग और अदरक, उसको अच्छे से कूट के उस पानी में डाल लें। फिर उस दो गिलास पानी को धीमी आंच पे गैस पे पकने के लिए रख दें। जब वो पक के आधा रह जाए उसे छान लें और हल्का गुनगुना होने पे पिएं। ये क्रम आप दिन में तीन से चार बार करें। इसके अलावा अगर किसी की प्लेटलेट ज़्यादा गिर रही हैं या ज़्यादा गिर चुकी हैं तो उसके लिए क्या करें? उसके लिए सबसे पहले लेने हैं आपने गेहूं के ज्वारे का रस। अगर आप गेहूं के ज्वारे घर पे बना सकते हैं तो उससे शुद्ध और अच्छा तो कुछ है नहीं। गेहूं के ज्वारे बनाने की विधि पे हमने वीडियो बनाई है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, उसे आप देख सकते हैं। तो आपको गेहूं के ज्वारे का रस लेना है पचास पचास ग्राम दिन में चार पांच बार। इसके अलावा आपको एक काम और करना है, पपीते के हरे पत्ते लेके आएँ, उनकी चटनी कूटें और दो दो चम्मच चटनी दिन में चार पांच बार लें। ये काम आपको ज़रूरी करना है। और इससे अलग भी आप नींबू पानी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें लिक्विड ज़्यादा पीना बताया गया है।
फ्रेश जूस ले सकते हैं। जितना ज़्यादा से ज़्यादा जूस, नींबू पानी या और लिक्विड, लेकिन कोशिश करें कि वो फ्रेश लें। तो अगर आप ऐसा करते हो तो इससे आपकी प्लेटलेट की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होगी और प्लेटलेट की ग्रोथ अगर तेज़ी से होगी तो डेंगू की रिकवरी भी बहुत जल्दी होगी। तो ये काम आप ज़रूर करें, क्योंकि ये आयुर्वेदिक औषधियाँ आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को इतना मजबूत कर देंगी कि आप डेंगू जैसी महामारी को भी हरा पाओगे। इसके अलावा भी आपको एक काम करना है, 20-25 किशमिश या मुनक्का लें, उनको शाम को पानी में भिगो दें, सुबह उठ के उनको चबा चबा के खाएं और उस पानी को भी पिएं। इससे आपके शरीर को ताकत मिलेगी। इसके साथ आपको कुछ बातों का ध्यान भी रखना है, जैसे फास्ट फूड, गारिस्ट फूड, भारी खाना, तला हुआ खाना या बासी खाना, इनको अवॉइड करना है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हो तो इस डेंगू जैसी महामारी से भी पार पा जाओगे। आपसे मेरी एक विनती भी है कि आप रेगुलर रूटीन चेकअप कराते रहें और डॉक्टर के संपर्क में बने रहें ताकि कोई परेशानी ना आए। आप इन बातों का ध्यान रखें, इस बीमारी को हराएं और स्वस्थ रहें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें और शेयर ज़रूर कर देना ताकि औरों को भी इसका फ़ायदा हो सके। हमारे चैनल Guruji ki Duniya को प्लीज़ Subscribe कर लें। धन्यवाद।